हैं आपको पाड़ा आता है कहां तक असी तक अच्छा आप तैतर का पाड़ा सुनाएं हमें आप लिख सकते हैं इसको बिलेक बोट पे पीछे गूं के जरा लिखिएगा बिलेक बोट पे जल्दी इसे लिखो तैतर का पाड़ा बहुत जल्दी बहुत अच्छा पूजा बहुत अच्छा अब आप पाड़ा लिखिए 48 का पाड़ा लिखें और तेजी से लिखें दन्यवाद बहुत अच्छे बहुत अच्छे एक पाड़ा और आप हमको लिखके दिखाएंगी सरसट का पाड़ा लिखिए आप स्पीड बढ़ाई रहिए बहुत बहुत धन्यवाद पूजा बहुत धन्यवाद इस बच्छे ने ये पाड़ा मात्र 14 सेकेंड में लिखकर के यहां प्रदर्शित किया है आप देखिए इसकी बहुत धिक्छमता एक से लेकर सौतक के बर्ग ये बच्छी किस दक्छता से ब्लेक बोर्ड पर लिखकर के दिखाती है इसको देखें बेटा आप 61 का बर्ग लिखिए बहुत धन्यवाद उपर लिखिए थोड़ा साफ जगे में उपर लिखें और उपर अब लिखिएगा आप 73 का बर्ग लिखिए बहुत अच्छे पूजा बहुत अच्छे आपको सोतक बर्ग आते हैं जी सर आप 86 का बर्ग मौसिब मौकिक बताईए जी बहुत अच्छे बहुत अच्छे धन्यवाद आप एक पाड़ा हमको और सुनाएंगे एक पाड़ा हमको और सुनाएंगे उनसठ का पाड़ा सुनाएं बहुत अच्छा ये आपका गड़ित का ग्यान रहा अब हम आपसे कुछ मेनिंग पूचना चाहते हुनका उत्तर आप इसी सठीक ग्रूप में देते रहें आप बारे सिंगा की मेनिंग बताईए एस्टी एजी स्टैंग इस्टैंग में बारे सिंगा बेडिया मगर माच बोल बोल काफोरवा ग्यर्गेट रक्त रोदेर देखिए ये बच्ची किस तरह से मीनिंग बता रही है अंग्रेजी और उचारण दोनों चीज़ें ये लिख भी सकती है और इस बच्ची को एक अजार से उपर मीनिंग याद है इसकी बहुत देख छमता कितनी बिलक्षन है आप इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे इस बच्ची को हर सप्ता इसके नए ग्यान के साथ हम इसका वीडियो बनाकर पोस्ट करेंगे इसी के साथ हम अपना पता बताना चाहते हैं कि ये बच्ची जिस विद्याले में पढ़ रही है उसका नाम है के डी टी आर पबलिक स्कूल ललूपोर मेंपुरी ये विद्याले मेंपुरी भोगां रोड पर इस्थित है यहां आना बहुत आसान है अगर आपको ये लगता है कि इस बच्ची के साथ कोई अलग से इसको प्रोचसान दे कर या इसका ग्यान बढ़ा कर कोई अलग सुविदा दे कर इससे इस पस्टी करन लिया गया है